आज बात करेंगे बेंस फार्मसीटिकल कमपेनी का केल्सी बेन के बारे में यह बहुत ही फायदे मन केल्सियम है इसको आप कोई भी आई विदिक इस्टोर से आपको इसको मिल जाएगा यह दोवा बहुत ही कारगर है ऐसे केल्सियम कैसे लेना है के इसले केल्सियम के क्या फायदा है केल्सियम लेने से क्या साइड एफेक हो सकता है और ध्यर जानकारी आज में देने वाला हूँ दोस्तों केल्सियम मुध्ख खोनीज है जो फड़ी के साइस्तों के रख्रकाप में मदद करता है इसको इसके अलबा और लाब भी है उधारन के लिए यह मांग्सोपेशियों के कार्जों में सुधार परता है हीदय ताल मुझबूत रखता है और रख्रकापवा में अन्योखनी जो पोटेशियाम मेगनेशियाम फस्परस के इस तोरों को बनाए रखता है तो दोस्तों केल्सियम के फाइदे तो धेर सारी है जो जितना बोलो उतना कम है इस जो बन स्केल्सिवन है मैं काफी दिनों से लोगों को यूश कराता हूँ और मैंने खूद भी इसको यूश करके देखा है ये बहुत ही कारगर रिजल देता है इसको भाइदे मन लगता है तो कोई भी आदनी को इससे कुछा आप तक रियक्शन नही देखा है तो आप हो सकते तो आप भी ले सकता है लेकिन इसके लिए आपको बहुत कुछ जानना है कि केल्सियम बैंस कमपानी में बनाए है यह इसका प्राइज है 120 रुपिया यह देखिए और ने मुख्र रुप से देखाए यह खादी भस्मों केल्सियम कार्बोनेट और अस्षोगंदा इत्याधी कमपोजिशन से बनाया है केल्सियम का फाइदा केल्सियम सावविक रुप से डायरी उत्पादित या खोनीजा जही से केले और ब्रोकोली और अनाज में पाया जाता है खनीजोग को अस्टियोप्रसिस और अस्टियोपिनियल जैसी कुई साइस्तों समस्याओं को उपसार के लिए पुरक रुप में इनीधारित किया जाता है केल्सियम को केल्सियम उस्ट्रक्त सापों को प्रभावी धंग से ज्यांतित करता है और पी एमे एमेसे को लक्षनों को काफी हद तक कम करने के लिए जाना जाता है केल्सियम मुख्ष रुप से पाइल्स भारीकस पैनेस ऑस्टियो प्रसेश एन है पारिप्रास आंसफी युमम इस्तितियों को उ पोइग किया जाता है केल्सियम किन कीके असलीए एक केल्सियम को किन प्रस्तितितियों में लेना साइए केल्सियम को देखने में केशा होता हैं खुल के देखता है इसके दो 200 ml का पेकेजिंग है बहुत सुन्दूर है आप कब लेना है दो पेर के भूझन के बाद और रात के भूझन के बाद अब दो समुझ दूद के साथ अगर दूद में हों तो गरम पानी के साथ इसको मिला के लेना सही है केल्सियम शुरू करने से पहले पूरब किसी भी दबाया और काउंटर ड्रिंग्स के बारे में अपने डक्तर के सुषित करें यह मुखरूप से इसलिए है कि क्योंकि केल्सियम उस जो तिलोताओं को के कारण और दबायों के साथ प्रतिक्या करता है किद्नी के समस्या हड़ी के त्यूमार और दिल के समस्या वाले मुरीजों को नहीं लेना सही है तो आपने सुना जो पेसेन पुराने से पुराने ताइम से दवाया ले रहा है और कोई ड्रिंक्स ले रहा है रूगियों ने दक्तर से सला लेके ही लेना सही है और केल्सियम जदा लेने से किद्नी का भी समस्या हो सकता है और जो दिल की बीमारी है तो नहीं लेना सही पहले दक्तर से सुषित करे और दक्तर को जान करे लेके इसको ये दवाया को आपको लेना सही है तो दोस्तो दवाया होता है सही आपको बीमपनी का लो तो अभी एई काम करेगा केलना आज आपको देखाया है बेंस कुमपनी का जो केल्सियम ज़ाप बहुत ही फायदेमान है कारगर भी है इससे बहुत लोगों को फाइदा भी हुआ है तो के प्रेग्नेंसी टाइम में भी इसको आप दे सकते हैं दो समुष करके दो टाइम यह बहुत भी फाइदा देते है और विद्ध्यों को जो बोईस को लोग है उन लोगों को भी आप कि दो समुष करके दो टाइम कि ले सकते हैं और तिरिक्त हर्डी भी अगर तूट जाए तो उस टाइम भी केल्सियम को पोईक किया जाता है लेकिन उस टाइम दोक्तर की सला से ही लेना सही है कितने दिन लेना है कितने दिन नहीं लेना है यह दोक्तर बोलेगा तो भी लेना है कि दोस्तों वीडियो में बहुत देर टाइम आपने मेरे साथ दिया अगर कुछ कि मिस्टेक हो जाए तो भी समा करना मेरा जो सेनल है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना लाइक शेर सब्सक्राइब दोने करके आप मुझे मोटिवेशन करके आगे और वीडियो बनाने में मदद करें दोस्तों आज के वीडियो इतना ही था फिर मिलेंगे फिर एक नया वीडियो के साथ आज के लिए बाई